आज हम बनाएंगे सिर्फ पोहे से बनने वाला बहुत ही टेस्टी यमी कुरकुरा सा नाश्ता, जिसमें कि भरपूर आप बच्चों के लिए वेजीज डाल सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। Hello everyone, welcome back to my channel Ghar Ki Rasoi में। सबसे पहले हम क्या करेंगे, एक कप पोहा लेंगे, बारीक मोटा जैसा भी आपके पास पोहा हो वो आप ले लीजिएगा। पोहे को आपको धोना बहुत ज़रूरी है क्योंकि इसमें मिट्टी डस्ट वगैरह बहुत ज़्यादा होता है। तो एक बार धोने से काम नहीं चलेगा, कम से कम दो से तीन बार आप इसको ज़रूर से धोएं। पोहा एकदम क्लीन हो जाएगा आपका। उसके बाद इसको हम ढक करके रख देंगे सिर्फ पाँच मिनट के लिए, जिससे कि पोहा है हमारा वो बढ़िया से सॉफ्ट हो जाए और सॉफ्ट होकर हमारा आगे नाश्ता बहुत ही बढ़िया बनेगा। तो पाँच से दस मिनट के लिए इसको ज़रूर रेस्ट के लिए छोड़ें, चाहे तो दो चार चम्मच पानी भी डाल सकते हैं। फिर साथ में मैंने यहाँ पर कुछ वेजेस ली है जिसको मैं चॉपर में चॉप करूँगी। आप चाहें तो बारीक बारीक भी काट सकते हैं। मैंने यहाँ पर प्याज, टमाटर, गाजर, दो हरी मिर्ची, हरी मिर्ची अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो स्किप भी कर सकते हैं, या फिर और कोई वेजेस हो तो आप वो भी अपनी पसंद की इसमें ऐड कर सकते हैं, नहीं तो प्याज भी सिर्फ यहाँ पर आप डाल सकते हैं। तो जो चॉपर में बहुत ही आसानी से मेरी सब्जियाँ हैं जो हैं चॉप हो गई है। तो जितनी भी वेजीज हैं सबको अब हम इस पोहे में डालने वाले हैं। पहले चेक कर लेते हैं पोहा हमारा सॉफ्ट हो गया या नहीं। पोहा हमारा बढ़िया से सॉफ्ट हो गया है। इसमें मैं एक बाइंडिंग के लिए उबला हुआ आलू डालूंगी और उसमें हम डालेंगे फिर अपने चॉप की हुई बारीक बारीक वेजीज। अब इसमें अपने मनपसंद के कोई भी मसाले आप डाल सकते हैं, जैसे कि थोड़ी सी चिली फ्लेक्स हुआ, चाट मसाला हुआ, हल्दी पाउडर हुआ सिर्फ कलर के लिए। अगर हल्दी पाउडर नहीं डालना चाहते तो भी स्किप कर सकते हैं। बारीक कटा हुआ हरा धनिया है और स्वाद के अनुसार थोड़ा सा नमक है। सभी चीज़ों को अच्छे से मिला लीजिएगा, आलू वगैरह अच्छे से फोड़ लीजिएगा, जिससे कि हमारा बंधने में जब हम बांधें तो बंध जाए, मतलब कि कोई भी इसे शेप देना चाहें तो यह आसानी से बंध जाए। ये देखिए इस तरीके से गोल करके देख लीजिएगा, अगर बंध रहा है तो एकदम परफेक्ट है। अगर खुल रहा हो बांधने समय तो फिर से आप इसको बांधेंगे टाइट टाइट से तो वो बंधना शुरू हो जाएगा। तो आप इसको गोल गोल भी बना सकते हैं टिक्की की शेप में, या फिर मेरे तरीके से इसको सिलेंडर आकार भी दे सकते हैं। तो मैंने दिखने में थोड़ा सा अट्रैक्टिव लुक लगे इसलिए मैंने बच्चों के लिए यहाँ पर ये लंबे आकार में बनाया है। तो सारे के सारे हमारे जो नाश्ते हैं वो बन करके तैयार हो गए हैं। अब आप इसे चाहे तो ऐसे फ्राई कर सकते हैं, नहीं तो चावल का आटा आता है ना, उसमें भी इसको आप कोट करके फ्राई कर सकते हैं। जैसा आपको पसंद हो आप वैसा इसको कर सकते हैं। साइड में मैंने तेल अच्छे से गर्म होने के लिए पहले ही चढ़ा दिया था। अब गरम-गरम तेल में जितनी स्पेस हो कढ़ाई में उतना डालिएगा, बहुत ही भिच्चे भिच्चे नहीं डालने, एकदम खुला खुला ही हमको पीसेस यहाँ पर डाल लेने हैं। मीडियम फ्लेम पर एक साइड पकाने के बाद दूसरी तरफ हम इसको फ्लिप करेंगे, जिससे कि दोनों साइड इवनली हमारे जो नाश्ता है बढ़िया से कुक हो जाए और बढ़िया सा गोल्डन कलर आ जाए।
मीडियम टू हाई फ्लेम पर इसको हम लोग फ्राई करेंगे और अलटते पलटते बढ़िया से अच्छा क्रिस्प क्रिस्पी होने तक आप इसको फ्राई करते रहिए। ये बहुत ही जल्दी और वेजिस से बनाया हुआ नाश्ता है तो बच्चों को तो बहुत पसंद आएगा और खाने में इसका टेस्ट भी बहुत ही लाजवाब लगता है। कलर आप देख सकते हैं कितना प्यारा आया है, ये देखिए। तो बस इसी तरीके से मैं सेकंड बैच भी बना करके तैयार करूँगी। <coughs> सॉरी, जब आप दूसरा बैच डालें तो ध्यान रखिए कि तेल अच्छा खासा गर्म होना चाहिए। अब हम सर्व कर लेते हैं इसे। अब इसे लाल चटनी, हरी चटनी, जिस भी चीज़ के साथ इसे खाना पसंद करते हैं उसके साथ इसको सर्व कीजिएगा। और आपको ये आज की मेरी रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। गाइज़, इतना आपने मुझे सपोर्ट दिया है उसके लिए तहे दिल से धन्यवाद। और आप मेरी इस वीडियो को कौन से शहर से देख रहे हैं मुझे ज़रूर बताइएगा, ताकि मैं आपके प्यारे प्यारे कमेंट्स पढ़ने में मुझे बहुत ही अच्छा लगता है। तो चलिए मिलूंगी अगली बार एक नई रेसिपी के साथ, एक नई वीडियो के साथ। जब तक अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए। Take care and bye bye guys. Thank you for watching.